विधानसभा चुनाव की तैयारियों का मुआयना करने आए केंद्रीय चुनाव आयोग ने महाराष्ट्र के मुख्य सचिव और पुलिस महानिदेशक को आदेश दिए हैं। आयोग ने उन्हें कहा है कि पहले उन अधिकारियों का तबादला करें जो तीन साल से एक ही पद पर काम कर रहे हैं और जिनका विधानसभा चुनाव से संबंध है। उन्होंने कहा है कि साथ ही उन लोगों का भी तत्काल तबादला करें जो अपने गृह जिले में कार्यरत हैं। आयोग ने साफ कहा है कि राज्य में विधानसभा चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष कराने के लिए आयोग का दृढ़ संकल्प है। साथ ही आयोग ने यह भी स्पष्ट किया है कि मतदान के बाद फॉर्म 17 सी उम्मीदवार के एजेंट को उसी दिन दे दिया जाएगा। लेकिन आयोग ने शहरी मतदाताओं की उदासीनता पर चिंता व्यक्त करते हुए सवाल किया है कि गढ़चिरौली जैसे क्षेत्र में 75 प्रतिशत तक मतदान होता है तो कुलाबा, कल्याण, पुणे जैसे क्षेत्र में 45 प्रतिशत तक मतदान क्यों होता है? महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा करने के लिए केंद्रीय चुनाव आयोग तीन दिन के दौरे पर मुंबई आया हुआ है। अधिकारियों और राजनीतिक दलों के नेताओं से बातचीत के बाद शनिवार को मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार ने पत्रकारों से बात की। आयोग ने साफ किया है कि चुनाव के दौरान किसी भी को हस्तक्षेप नहीं करने दिया जाएगा, चाहे और एक्सटेंशन पर काम करने वाले अधिकारी हों या फिर ठेके पर काम करने वाले अधिकारी हों, किसी को भी किसी प्रकार की रियायत नहीं दी जाएगी। कुमार ने कहा कि महाराष्ट्र चुनाव से पहले सोशल मीडिया पर फर्जी खबरें फैलाने वाले और डीप फेक तकनीक का इस्तेमाल करने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार ने शहरी क्षेत्र की विधानसभा कुलाबा, कल्याण, पुणे जैसे विधानसभा क्षेत्रों का जिक्र करते हुए कहा कि इन विधानसभा में 45 प्रतिशत तक मतदान होता है, जबकि गढ़चिरौली जैसे क्षेत्रों में 75 प्रतिशत मतदान होता है। यह हम सभी के लिए चिंता की बात है। शहरी क्षेत्रों में ज़्यादा मतदान होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता। हमारी कोशिश रहेगी कि शहरी क्षेत्रों में मतदाता भी घर से बाहर निकलें और मतदान करें। Desk report, Bombay Leaks.